अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं शाहरुख गोरखपुर बर्ड सोसाइटी से और आप देख रहे हैं मेरा चैनल shahrukh bird lover। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो LoveBirdki शुरुआत कहाँ से की जाए इसके ऊपर है, क्योंकि आजकल का जो माहौल चल रहा है हर तरफ LoveBird ही LoveBird चल रहा है और LoveBird की जो मार्केट है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ पे चल रही है। तो इसीलिए हर एक इंसान इस समय LoveBird की तरफ भाग रहा है और ऐसे भागा दौड़ी के LoveBird के चक्कर में काफ़ी लोग नुकसान भी उठा रहे हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना उनको वीडियो बना के थोड़ी सी गाइड दे दी जाए कि कुछ भाई मेरे जो नए पालने वाले हैं वो अगर LoveBird पे जा रहे हैं तो थोड़ी सी एहतियात बरतें, जिनकी वजह से उनका जो है नुकसान होने से बच जाए और वो पहले इस चीज़ों को सीख लें और उसके बाद LoveBird में हाई मोटेशन में जाएं। तो दोस्तों, अगर आप LoveBird रखने की सोच रहे हैं या रखने जा रहे हैं तो सबसे पहले मैं कहूँगा कि अगर आपको रिंग में रखनी है या नॉन रिंग में रखनी है, दोनों मोटेशन में आपको अच्छी LoveBird स्टार्टिंग के लिए मौजूद है। वो रिंग मोटेशन में जो आप सामने देख सकते हैं दोस्तों, ये आपकी ग्रीन फिशर की है कॉलोनी मेरी। ये ग्रीन फिशर आपको रखना है स्टार्टिंग में अगर आप रखते हैं तो, क्योंकि दोस्तों ग्रीन फिशर की जो ब्लड लाइन होती है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत होती है, ये जल्दी बीमार नहीं पड़ते हैं और इनकी ब्रीड भी बहुत अच्छी होती है, ये बच्चे भी बहुत अच्छा पालते हैं। तो स्टार्टिंग में जब आपको ब्रीड मिलेगी और आपका बर्ड मरेगा नहीं तो आपका शौक़ जो है दोस्तों बढ़ेगा और धीरे-धीरे इसी से शौक़ बढ़ता है। जब इंसान के वहाँ ब्रीड होती है, अंडे होते हैं, बच्चे होते हैं, तो इंसान हिम्मत करता है। और स्टार्टिंग में LoveBird में प्रॉब्लम ये होती है दोस्तों कि अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है, इनमें सबसे ज़्यादा आई इन्फेक्शन का प्रॉब्लम आता है और ज़्यादातर बर्ड आई इन्फेक्शन में लॉस हो जाती है। तो वो मेरे नए भाई अगर स्टार्टिंग करते हैं मुँह मास या कोबाल्ट या वॉयलेट से, तो उसमें अगर उनका एक दो बर्ड मर जाएगा तो उनका मेरे ख्याल से उनका शौक़ मर जाएगा। और LoveBird में दोस्तों एक प्रॉब्लम ये भी आती है कि जब प्रॉब्लम आती है तो एक दो पीस में नहीं आती है, वो पूरा पूरा लॉट ख़त्म हो जाता है इन्फेक्शन के वजह से। तो इस वजह से दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि जिनको अ, कम एक्सपीरियंस होता है उनको स्टार्टिंग में जो आप LoveBird स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो उनको ये ग्रीन फिशर रखना चाहिए, जो जल्दी बीमार नहीं पड़ेगा और बहुत ज़्यादा ब्रीड करेगा, जिससे उनको हिम्मत मिलेगी और आगे इंशाल्लाह और भी वो अच्छे अच्छे मोटेशन नेक्स्ट सीज़न में एक साल दो साल के बाद वो अच्छे कामयाब ब्रीडर बन पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप रिंग में रखना चाहते हैं तो आपके सामने ये धानी फिशर और ग्रीन फिशर रखा हुआ है, आप देख सकते हैं कॉलोनी में पड़ा हुआ है। तो इस तरीके की बर्ड लेके आप स्टार्ट करें। और अगर आप नॉन रिंग में जा रहे हैं तो नॉन रिंग में दोस्तों मैं शायद में फ़ोटो दे देता हूँ, आप देख लीजिए। इस तरीके का येलो पीच फेस या फिर आप ग्रीन पीच फेस इस तरीके का आप लेके डाल सकते हैं, क्योंकि ये सस्ता भी होता है और इसकी ब्लड लाइन बहुत अच्छी होती है और ये ब्रीड भी बहुत अच्छे करते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपको स्टार्टिंग में LoveBird रखना है। और जब आपका एक्सपीरियंस थोड़ा अच्छा हो जाए LoveBird में, क्योंकि अक्सर उसमें आई इन्फेक्शन प्रॉब्लम, कभी कुछ प्रॉब्लम, इस तरीके की प्रॉब्लम जो है फेस करनी पड़ती है। तो उससे जो है आप सीख लेंगे, उस LoveBird को रख के आप एक तरीके से कहें तो प्रिपरेशन करेंगे अपने आगे हाई म्यूटेशन रखने की। तो उससे आप सीख भी लेंगे और जब वो आपके वहाँ ब्रीड करेगा तो आपकी हिम्मत बढ़ेगी और आपका शौक़ और बढ़ेगा। और कभी भी दोस्तों जब भी आप LoveBird ख़रीदें, कहीं से भी ख़रीदें, अगर आपको कॉलोनी डालनी है तो इकट्ठा आप कहीं से भी पाँच पेयर, दस पेयर, पंद्रह पेयर इकट्ठा ना लें। आप कोशिश करें कि हर जगह से एक पेयर, दो पेयर, तीन पेयर, इस तरीके से तीन चार पाँच जगह की ब्लड लाइन मिला लें और अलग-अलग जगहों से ख़रीदें कि ब्लड लाइन भी अलग रहेगी। और साथ ही साथ दोस्तों एक साथ अगर बर्ड आप कहीं से मंगाते हैं बाहर से या कहीं एक जगह से उठाते हैं तो अक्सर उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, जिसकी वजह से नुकसान उठाना पड़ता है और ब्लड लाइन वीक भी हो जाती है, जिनकी वजह से अंडे देते हैं लेकिन उसमें बच्चे नहीं पड़ते हैं, बच्चे निकलते हैं तो बच्चे मर जाते हैं। तो ये सब प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो अगर आप नए पालने वाले हैं और LoveBird में आपका पहला शौक़ है या आप LoveBird ही पहली बार रख रहे हैं और बर्ड आपने रखी हुई है, तो मैं आपको बिल्कुल ये बात कहूँगा कि आप बिल्कुल इसी तरीके से LoveBird की स्टार्टिंग करें। फिशर और धानी फिशर वगैरह से, चिकमास वगैरह से आप स्टार्ट करें स्टार्टिंग के म्यूटेशन से। और आप कोशिश यही करें कि अगर कॉलोनी डाल रहे हैं तो दो तीन जगह से बर्ड कलेक्ट करके डालें। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आप LoveBird रखेंगे तो आप कामयाब होंगे। और कोशिश ये करें कि LoveBird जब भी लें तो उनको अपने अवेरी या अपने कॉलोनी से हफ्ते दस दिन अलग रख के अच्छे से एंटीबायोटिक वगैरह चला के खूब अच्छे से उनको फ्रेश करके उसके बाद उनके केज में वेराकॉन एस वगैरह मार के उसके बाद ही उनको कॉलोनी में रिलीज़ करें। क्योंकि LoveBird ऐसा परिंदा है दोस्तों जिसको इन्फेक्शन बहुत जल्दी लगता है। और यही वजह है कि LoveBird जो है मार्केट में बना हुआ है कि जिस तरीके से ब्रीड होती है इसी तरीके से इनमें प्रॉब्लम भी आती है। तो जिस तरीके से बच्चे पैदा होते हैं उसी तरीके से ये मरते भी हैं। इस वजह से इनकी मार्केट में जो डिमांड हमेशा बनी रहती है। जो हमारे एक्सपीरियंस वाले भाई हैं वो इसे मेंटेन कर लेते हैं और जो हमारे नए भाई पालने वाले हैं उनके वहाँ ये प्रॉब्लम आती है तो वो संभल नहीं पाते हैं। तो इस वजह से मैंने ये वीडियो बनाया है कि अगर आप स्टार्टिंग में LoveBird रखना चाहते हैं तो इस तरीके से दोस्तों स्टार्ट करें तो कि आपको नुकसान नहीं होगा। और अगर खुदा ना खास्ता नुकसान होता भी है तो आपको सस्ती बर्ड आपकी मरेगी तो आपको बहुत बहुत ज़्यादा झटका नहीं लगेगा। तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिली होगी अगर आप पालने जा रहे हैं LoveBird तो। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुदा हाफिज़।